नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे darbhanga airport की कि क्या यहाँ पर watch hour बढ़ने वाला है, क्या शाम में भी उड़ानें होंगी, क्योंकि जो खबर आ रही है उसके अनुसार यहाँ पर फ्लड लाइट जो लगाने की का टेंडर जारी हुआ है एप्रन में। जो एप्रन है जहाँ पर विमान पार्क किए जाते हैं वहाँ पर शाम होते ही अंधेरा छा जाता है, इसलिए वहाँ पर फ्लड लाइट्स लगाई जाएगी ताकि यहाँ पर रोशनी रह सके। तो एप्रन में फ्लड लाइट लगाने का मतलब यही हो रहा है कि कहीं watch hour बढ़ाने की प्लानिंग तो नहीं है, क्योंकि लगातार ये मांग उठ रही है कि watch hour बढ़ाया जाए, जो ड्यूरेशन है फ्लाइट का उसको बढ़ाया जाए, और वो तभी संभव होगा जब शाम के वक्त में यहाँ पर उड़ान संभव हो। तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से जो टेंडर जारी हुआ है, ई टेंडर है ये, इसमें लिखा गया है कि provision of apron flood lighting and associated electrical works at darbhanga airport at estimated cost चौरासी लाख उनहत्तर हज़ार चार सौ तैंतीस, यानी करीबन पचासी लाख रुपए का ये टेंडर है, जिससे पूरे इलेक्ट्रिकल जो भी काम है और फ्लड लाइट्स हैं वो सारी लगाई जाएंगी ताकि यहाँ पर जब विमान पार्क किया जाएगा तो यहाँ पर अंधेरा नहीं हो, और ये अंधेरे की वजह से विमान को पार्क यहाँ पर नहीं किया जाता है। अभी अभी फ़िलहाल जो भी विमान आता है वो विमान आने के बाद उसी समय रवाना हो जाता है, एक से एक आध घंटे के अंदर, 45 मिनट के अंदर। और सबसे बड़ी जो मांग की जा रही थी कि शाम के वक्त अगर ये सुविधा मिले, लाइट की, लाइट की सुविधा, आपको बता दें कि रनवे पर भी लाइटिंग की वो जो काम चल रहा है और वो अंतिम चरण में है। रनवे पर जो फेंसिंग की जा रही है, ये लाइटिंग लगाई जा रही है, उसका भी काम चल रहा है, जिससे कि उम्मीद यही है कि आने वाले दिनों में शाम के समय में भी यहाँ पर विमान सेवा जारी की जाएगी, शुरू की जाएगी, ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिले आने का और जाने का, और साथ के साथ विमानों की संख्या भी बढ़ाई जा सके। आपको बता दें कि जो टर्मिनल है, अस्थायी टर्मिनल, उसको भी बढ़ाने के लिए जो कार्रवाई चल रही है, और उसको कुछ महीनों के बाद ये साफ-साफ दिखाई देगा कि यहाँ पर विमान भी बढ़े हैं और watch hour भी बढ़ गया है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते हैं Darbhanga Rocks और शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय bihar, जय मिथिला।